मैं यह कहना चाहता हूं कि जो कुछ भी कथनी करनी में अंतर रखने वाले लोग हैं वो महात्मा होई नहीं सकते अरे कहां है इतनी गाये उनके पास जितना वो देश में घी सप्लाई कर रहे हैं अगर उनमें वकाल है तो बताओ मुझे गिंती करवाओ कि भारती गाये का मैं एक रामदीब के बारे में सबाल करना चाहूंगा आदने अध्यातमिक की बात करी ते आपने पूछ लिया तो बता ही देता हूँ जब पर्थम आवहान हुआ राजीव दिख्षत हमारे स्कूल में हमारा वहाँ पर बुंदेल खंड में एक स्कूल है जिसको हम लोग हमारे एक बड़े भराता हैं रमा संकर मनी सी उन्होंने आचारी चानक और स्वामी विवेका नंद को एक अच्छे भदर पुरस के रूप में देखा और वहाँ एक तक्स सला सीनियर सेकंडरी स्कूल कोला लेकिन वो गुरुकुल के पैटर्न पर हमारे रमा संकर जी 29 वर्ष से लगातार जो औसत भारती जीवन है उस तरह से जीते हैं फलाहार करते हैं और फलाहार भी कोई से जो उगा के खाते हैं अपने घर की गाय का दूद पीते हैं उनने राजी दिख्षत को बुलाया और वो लगातार फिर आठ बार है फिर राजी दिख्षत ने हमारा आवान किया कि आपको पतंजली चलना और हम लोगों ने भाराश स्वाइमान की रचना की है और उसमें पर्थम पंक्ति में आप लोगों को सही होगी बनना है हम लोग गए और वहाँ जाके देखा तो सबसे पहले हम जहां रुके थे रामदयो जी की गौशाला में मेरे बड़े भाई आर सार्शन में जो पतंजली चलना है देश दुनिया में जिसका एक बड़ा नाम है बड़ा वो सब है मैं वहां रहके आया हूँ मेरे पिता जी का एक्सिडेंट हो गया मैं चला आया इसके बाद राजीव की हत्या होगी राजीव दिख्षित की हत्या इस देश के लिए एक ब वो द्वेक्ति है और इस आदमी के चलते हमारे कत छोटे हो रहे हैं कहीं राजनीती में हावी न हो जाए क्योंकि दो करोड़ हुआ राजीव दिच्छित से जुड़ गए थे इस दर से इस देश के ठेकदारों ने राजीव दिच्छित की मिल मिलाके रामदयोजी के साथ कहा कहां से क्या-क्या कौन-कौन-पापी समने थे इस दर उन्हें दंड देगा मैं तो निड़र आदमी हूँ मैं यह कहना चाहता हूँ कि जो कुछ भी कतनी करनी में अंतर रखने वाले लोग है वो महात्मा होई नहीं सकते अरे कहां है इतनी गाये उनके पास जितना वो देश जा रहा बुद्धू बनाये जा रहा है ठीक है बनाओ भाई लेकिन ईशो तुम्हें दंड देगा जो भी इस देश के साथ एस तरह से सड़ेंत कर रहे हैं और इस तरह से खुरापात कर रहे हैं दंड मिलेगा निश्चत मिलेगा इस और हमें नेशूरल जिस्टिस पर आपको है चैनल सब्सक्राइब करें और गण्टी का बटन भी दवाना ना भूते ताकि सब्सक्राइब पहुंच सकें आप पे सबसे पहले